हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल में। आज हम बनाएंगे Winter Special gajarkahalwa। तो उसके लिए चलिए थोड़ी सी तैयारी कर लेते हैं। इसके लिए यहाँ पे मैंने दो किलो गाजर को अच्छे से धोकर पील कर लिया है। अब आप वीडियो में देख सकते हैं उसे मैंने ग्रेट भी कर लिया है। अब हम लेंगे बड़ा सा बर्तन, उसमें मैंने डाला है एक कप जैसे घी। मैंने यहाँ पे मेल्टेड घी का इस्तेमाल किया हुआ है। अब हमने जो ग्रेट करके गाजर रखा हुआ था ना, उसे डाल देना है। आपको एक बात का याद रखना है, अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है ऐसी नई नई वीडियोस देखने के लिए। अब आप वीडियो में देख सकते हैं कि मैंने गाजर को डाल दिया है, उसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। मीडियम टू हाई फ्लेम पे इसे हमें अच्छे से कुक कर लेना है, जैसे कि गाजर सॉफ्ट हो जाए। पंद्रह से बीस मिनट के लिए इसे मीडियम टू हाई फ्लेम पर इसे अच्छे से हमें रोस्ट कर लेना है, जिससे गाजर में अगर पानी हो तो वो अच्छे से सूख जाए और गाजर अच्छे से रोस्ट भी हो जाए। अब आप देख सकते हैं कि गाजर सॉफ्ट हो चुकी है। बस इसी समय पे हमें यहाँ पे एक लीटर दूध डाल देना है। मैंने यहाँ पे फुल फैट दूध का इस्तेमाल किया है, आपके पास जो भी अवेलेबल हो आप वो दूध डालें। अब इसे मिक्स कर लेना है। अब आप देख सकते हैं कि इसका कलर कुछ ऑरेंज हो गया है, लेकिन जैसे जैसे दूध पकता जाएगा तो उसका कलर चेंज होता जाएगा। आप इसे पंद्रह से बीस मिनट के लिए हाई फ्लेम पर इसे छोड़ दें। आप देख सकते हैं कि अब दूध पूरी तरह से सूख चुका है। बस इसी समय पे यहाँ पे मैंने आधा किलो शक्कर लिया है, उसे डाल देना है। अगर आप ज़्यादा मीठा खाना पसंद करते हैं तो यहाँ पे आप एक कटोरी शक्कर और ऐड कर सकते हैं। इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। शक्कर डालते ही इसमें मॉइस्चर मॉइस्ट होगा वो रिलीज़ हो जाएगा। अब शक्कर को बीस से पच्चीस मिनट के लिए कुक कर लेना है। आप देख सकते हैं कि शक्कर अच्छे से मेल्ट हो चुका है। बस इसी समय पे यहाँ पे हम डालेंगे एक सीक्रेट इंग्रेडिएंट्स। एक लीटर दूध को फाड़ के मैंने पनीर उसका बना लिया था, उस वो डाल देना है। एक इलायची पाउडर भी डाला है और कुछ ड्राई फ्रूट्स डाले हैं, जैसे कि किशमिश, काजू, बादाम। इसको मैंने पहले से घी में रोस्ट करके रख लिया था। आप ड्राई फ्रूट अपने चॉइस के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं। आप इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। अब हम दो किलो का गाजर बना रहे हैं तो इसे बनने में थोड़ा टाइम लगेगा, लेकिन आप देख सकते हैं कि अच्छे से शक्कर, पनीर और दूध अच्छे से डिज़ोल्व हो चुका है। तो बस इसी समय पे गैस को ऑफ कर देना है। आप इसे ठंडा या फिर गर्म, आप जैसा खाना पसंद करते हो वैसे इसे सर्व करें। ठंडी में ये gajarkahalwa बहुत ही टेस्टी लगता है। अगर आप।